हेलो दोस्तों, Drishti PCS चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। चर्चा करेंगे science this week programme के अंतर्गत जो भी महत्वपूर्ण खबरें होंगी विज्ञान एवं तकनीक से संबंधित या फिर पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जो सामान्य जीवन में हम विज्ञान के रूप में अनुभव करते हैं। इन सभी चीज़ों को परीक्षाओं में महत्वपूर्ण रूप से पूछा जा सकता है और पूछा जाता रहा है, इसलिए हम कुछ विगत वर्षों के प्रश्नों को भी शामिल करेंगे। इसके अलावा जो करंट अफेयर्स से संबंधित सवाल बन सकते हैं उनको यहाँ पर देखेंगे और उन खबरों का विश्लेषण करेंगे। अगर उससे जुड़ा हुआ कोई भी शब्द या कोई भी आयाम हमारे लिए प्रश्न के रूप में सामने आता है तो हम इसका उत्तर दे सकेंगे। पिछले सेशन में आपको एक अभ्यास प्रश्न दिया गया था जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना था। आप में से कई लोगों ने दिया भी, देखेंगे कि क्या उसका जवाब सही है। यूपीपीएससी 2017 का यह प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन सा आनुवंशिक रोग नहीं है। अब आनुवंशिक रोगों को लेकर के कई बार सवाल पूछे जाते हैं, ये सवाल भी पुराना ही है, इसलिए हमारे पास एक सबूत भी है। तो प्रश्न में क्या दिया है, रतौंधी, रंजकहीनता, हीमोफीलिया और वर्णांधता। इसमें क्या कहा गया है, आनुवंशिक रोग नहीं है। आनुवंशिक रोग कैसे रोग होते हैं? जो रोग एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर हो जाते हैं, यानी जन्म के समय ही बच्चे के जेनेटिक्स में कुछ इस तरह की चीज़ें मौजूद हो सकती हैं जो आने वाले समय में उसको उन रोगों से पीड़ित कर दें, या जन्म के समय ही उसको उन रोगों के साथ पीड़ित हो सकता है। वह जन्म के दौरान ही ऐसा जब उसका जन्म होगा तो ऐसे तरीके की बीमारियां होंगी। अब इसमें से कौन सी ऐसी है जो आनुवंशिक नहीं है? इसका उत्तर है रतौंधी। रतौंधी जो बीमारी है इसके अंतर्गत व्यक्ति दिन में तो ठीक से देख पाता है, लेकिन रात के समय उसको देखने में समस्या होती है। इस बीमारी की कमी का कारण विटामिन ए को माना गया है कि अगर विटामिन ए की कमी होती है तो रतौंधी हो सकती है, और भी अन्य कारण हो सकते हैं। इसमें क्या है, देखिए आपको दिख रहा होगा सामान्य आँख है यहाँ पर और सामान्य लेंस है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को रतौंधी है तो उसके लेंस में यहाँ पर कुछ अलग तरह से दिक्कत आएगी और जो प्रकाश की पुंज एक जगह एकत्रित होनी थी वह बिखर जाएगी, जिससे जो विज़न है वो ठीक तरह से नहीं बन पाएगा। तो आप में से कई लोगों ने इसका उत्तर कमेंट सेक्शन में दिया है, जिनका सही है वो मिला सकते हैं। चलिए अब सेशन का पहला सवाल जो तकनीक से संबंधित है, और कौन सी तकनीक? सिक्स जी, फाइव जी आ गई है, कई लोग इस्तेमाल कर रहे होंगे, अब सिक्स जी की बात है। तो सिक्स जी तकनीक द्वारा निम्नलिखित में से अधिकतम कितनी इंटरनेट स्पीड प्रदान करने का अनुमान लगाया गया है? चूंकि अनुमान है, अभी तकनीक आई नहीं है, लेकिन ये तो पता चल ही जाता है कि कितनी स्पीड ये दे सकती है। ऑप्शन में दिया है एक मेगाबाइट प्रति सेकंड, एक गीगाबाइट प्रति सेकंड, दस गीगाबाइट प्रति सेकंड या फिर एक टेराबाइट प्रति सेकंड।
तो आपको पता है कि 5G तकनीक की जो अधिकतम स्पीड देखी गई है या मानी गई है वो है 10 गीगाबाइट प्रति सेकंड। अब बात हो रही है 6G की, तो 6G अभी तो मौजूद नहीं है, लेकिन अनुमान यही है कि इससे कई गुना ज़्यादा तेज होगी। तो कहा गया है एक टेराबाइट प्रति सेकंड। और ये प्रश्न क्यों चर्चा में है? क्योंकि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इंडिया का जो आने वाले समय में सिक्स जी को लेकर के रोड मैप होने वाला है उसको प्रस्तुत किया है। यहाँ दिया है as per the vision document six G use cases will include remote controlled factories, यानी कि विजन डॉक्यूमेंट में ऐसा बताया गया है कि 2030 तक हम किस तरीके से सिक्स जी को अपना चुके होंगे और सिक्स जी में हम रिमोट कंट्रोल्ड फैक्ट्रीज और लगातार कम्युनिकेट करने वाली, खुद से चलने वाली कारों का इस्तेमाल हम देख पाएंगे, क्योंकि तकनीक इतनी तेज होगी, इंटरनेट की गति इतनी तेज होगी, बहुत कम लेटेंसी होगी, जिससे जो एक समय लगता है, मान लीजिए कोई कार ऑटोमेटिक है, उस ऑटोमेटिक को ऑटोमेटिक होने में इंटरनेट का भी उपयोग होगा। अब इंटरनेट अगर थोड़ा स्लो है तो उसका रिस्पॉन्स टाइम कम हो जाएगा। ऐसे में सिक्स जी तकनीक इतनी फास्ट होगी कि रिस्पॉन्स टाइम कहीं बेहतर होगा, जिससे उन तक उन कारों की जो तकनीक है जो ऑटोमेटिकली चलती है वो और बेहतर हो सकेगी। इसके अलावा स्मार्ट वियरेबल्स की भी बात है, ऐसे उपकरण जो हम पहन सकते हैं, और ऐसा कहा गया है कि वो केवल ह्यूमन के सेंसेस से चलेंगे, जो मनुष्य के द्वारा महसूस किया जाता है उसके हिसाब से वो कार्य कर सकेंगे। तो अब ये तकनीक के बारे में जानकारी है। तो technically six G does not exist today, अभी तकनीकी रूप से मौजूद नहीं है तकनीक, लेकिन ऐसा कहा गया है कि फाइव जी से सौ गुना तक ज़्यादा तेज होगी। और प्रधानमंत्री ने फाइव जी तकनीक को अक्टूबर 2022 में भारत में लॉन्च कर दिया था। तो अगले 10 साल के लिए जो हमारा विजन है वो इसको लेकर के है। और सिक्स जी प्रॉमिस करती है अल्ट्रा लो लेटेंसी और speed up to one terabyte per second, ऐसा इस न्यूज़ में जानकारी मिलती है। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अवस्था को ट्राइसोमी 21 के नाम से भी जाना जाता है? ऑप्शन क्या है? Down syndrome, Alzheimer, blue baby syndrome या फिर रक्ताल्पता। तो जो ट्राइसोमी 21 है ये संबंधित है डाउन सिंड्रोम से, या डाउन सिंड्रोम को ही ट्राइसोमी 21 के नाम से जाना जाता है। क्यों इसकी चर्चा की जा रही है? क्योंकि 21 मार्च को विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस मनाया जाता है, जिसके अंतर्गत डाउन सिंड्रोम से संबंधित जो समस्या है, एक विकार है, उसके बारे में जागरूकता फैलाई जाती है, जो किसी बच्चे में सामान्य जीवन को जीने के लिए थोड़ी सी कठिनाई पैदा कर देता है और बच्चे का जो हाव भाव है या शारीरिक विकास है वो थोड़ा सा अलग तरह से होता है। कई बार देख सकते हैं कि गर्दन का आकार छोटा हो जाता है, यहाँ नाक के पास की मांसपेशियाँ बहुत कमज़ोर होती हैं, या फिर यहाँ पर जो नाक का उभार है वो कम होता है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो बीमारी है अपने आप में, इसको कहा गया है डाउन सिंड्रोम। तो इसके अंतर्गत व्यक्ति में एक्स्ट्रा क्रोमोसोम का एक जोड़ा मौजूद रहता है, या हम कहें एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम की कॉपी बनी होती है। सामान्यतः किसी व्यक्ति में 46 गुणसूत्र या क्रोमोसोम पाए जाते हैं। इनको अगर हम लिखें तो 23 जोड़े गुणसूत्र।
गुणसूत्र क्या होते हैं? जो व्यक्ति के अंतर्गत जेनेटिक्स को डिसाइड करते हैं और माता और पिता से आया हुआ जेनेटिक्स मिला रहता है उसमें। इसी का एक जोड़ी गुणसूत्र जो होता है, मान लीजिए 22 जोड़ी जो गुणसूत्र है उन्हें तो हम ऑटो ऑटोसोम के नाम से जानते हैं। उसी में जो तेईसवां जोड़ा है एक्स एक्स और एक्स वाई, ये डिसाइड करता है कि जो जन्म लेने वाला शिशु है वह बालिका होगी या बालक होगा। इसी में एक और कॉपी बन जाती है क्रोमोसोम की, क्रोमोसोम 21 के नाम से इसको जानते हैं, जिसकी वजह से जो बच्चे का विकास है वो ठीक तरीके से या सामान्य तरीके से नहीं हो पाता और उसकी वजह से उसको कई तरह की समस्याओं का सामना कर, करना पड़ सकता है। जो बच्चे का दिमाग है वो थोड़ा सा सुस्त हो सकता है, उसकी जीभ बाहर आ सकती है, प्रतिक्रिया देने में या रिस्पॉन्स करने में उसका जो टाइम है वो ज़्यादा ले सकता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, जो कि गुणसूत्र की एक और कॉपी इसके पास मौजूद होगी। तो ये जो ट्राइसोमी है, ट्राइसोमी 21 इसलिए भी इसको कहते हैं, तो डाउन सिंड्रोम इससे संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न, नासा का वेरिटास मिशन किस ग्रह या उपग्रह के अध्ययन से संबंधित है? चंद्रमा, बुध, शुक्र या फिर मंगल? तो वेरिटास मिशन की चर्चा बहुत ज़्यादा की जा रही है और ये संबंधित है शुक्र ग्रह से। हाल ही में एक शोध में पता चला है कि शुक्र ग्रह के अंतर्गत अंतर्गत भी ज्वालामुखी प्रक्रिया हो रही है और अब रिसर्चर्स ने इसके बारे में एक ठोस सबूत पता किए हैं, कुछ इमेजेस को पुरानी को खंगाला है और बहुत लंबा समय दिया है उसमें हो रहे छोटे छोटे बदलाव को समझने के लिए। तो NASA's Magellan data reveals volcanic activity और ऑन वीनस। तो नासा के द्वारा छोड़ा गया 1990 के दशक के आसपास का एक मिशन था शुक्र को लेकर के, उसका डेटा ये लोग देख रहे थे। अब आने वाले समय में भी एक प्रोग्राम ये शुरू करेंगे जो कि शुक्र के लिए होगा। तो इसमें आपको दिख रहा है कि छोटे छोटे डॉट्स को मिला करके कैसे इन्होंने इस प्रक्रिया को समझा है। Veritas will be the first NASA spacecraft to explore Earth's sister planet Venus since the 1990s, यानी 1990 के दशक के बाद अब वेरिटास एक नया मिशन होगा जो शुक्र ग्रह पर भेजा जाएगा और ग्रह के अंतर्गत उसकी सतह पर और आंतरिक परतों के बारे में जानकारी एकत्रित करेगा। एक ऑर्बिटर मिशन है जो शुक्र की कक्षा में चक्कर काटेगा, याद रखिएगा। तो अभी 2030 से पहले अभी इसके लॉन्च होने का अनुमान नहीं है और इसमें अन्य भी सहयोगी हैं जैसे जर्मन स्पेस एजेंसी, इटली की स्पेस एजेंसी और फ्रांस की जो एजेंसी है वो इसमें शामिल है इसके सहयोग के सहयोगी के रूप में। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी यानी शुक्र। चलिए अगला प्रश्न है, एनसिल निम्नलिखित में से किस अंतरिक्ष एजेंसी की कमर्शियल विंग है? एनसिल नासा की, जाक्सा की, इसरो की या फिर सीएनईएस की? तो एनसिल जो शब्द है अभी हम इसका पूरा नाम देखेंगे, ये इसरो की कमर्शियल विंग है एक। तो ISRO to launch One Web India two mission from Satish Dhawan Space Centre in Sriharikota. 26 तारीख को इसरो एक मिशन लॉन्च करने जा रहा है।
या जब आप इस प्रोग्राम को देख रहे होंगे उसी दिन इस मिशन को लॉन्च किया जाना है। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो 26 तारीख को एक मिशन लॉन्च कर रहा है। इसमें दिया है India two mission, new space India limited, यहाँ पर नाम आएगा एनसेल, हम बोल रहे हैं ना, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, ये एक एजेंसी है जो कि इसरो के अंतर्गत कार्य कर रही है और एक तरीके के कॉरपोरेट चीज़ों को ये हैंडल करती है। तो इस बार इसरो बहत्तर सैटेलाइट को भेज रहा है, जिसमें से छत्तीस वह पहले ही भेज चुका है। किससे? एल वी एम थ्री। ये एल वी एम थ्री क्या है? आपने पहले जी एस एल वी का नाम सुना होगा, जी एस एल वी को ही अब नया नाम दे दिया गया है। लॉन्च व्हीकल एम थ्री या मार्क थ्री, एम टू प्रक्षेपण यान इसे लॉन्च करेगा। इसमें लगभग अब जो बाकी के छत्तीस उपग्रह हैं वो लॉन्च किए जाएंगे और लगभग चार सौ पचास किलोमीटर की जो गोलाकार निचली कक्षा होगी उसमें इनको स्थापित किया जाएगा। वजन लगभग पाँच हज़ार आठ सौ पाँच किलोग्राम का होने वाला है। तो कई सारे सफल मिशन इसके पहले एल वी एम कर चुका है, लगभग चार से पाँच मिशन उसके सफल इसमें बताए गए हैं। चलिए अगला प्रश्न है, स्लीपिंग सिकनेस बीमारी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप से संबंधित है? तो स्लीपिंग सिकनेस बीमारी का एक तरीके से निदान खोजने की ओर वैज्ञानिक पहुंच रहे हैं, इसलिए चर्चा में है। ये बीमारी संबंधित है अफ्रीका से। अफ्रीका के कई सारे देशों में, खासकर से सब सहारा अफ्रीका की ओर ये बीमारी देखने को मिलती है। Sleeping sickness is nearing elimination and experimental drug could help. अभी एक दवा पर परीक्षण चल रहा है, लेकिन हमारे लिए ज़रूरी ये जानना है कि बीमारी क्या है, बेसिकली होती कैसे है और किस तरह की इससे नुकसान हो सकते हैं। इसको कहते हैं अफ्रीकन ट्राइपेनोसोमियासिस और इसी को कहते हैं स्लीपिंग सिकनेस, याद रखिएगा। ये एक ऐसी बीमारी है जो कि पैरासाइट से होती है और ये जो पैरासाइट है ये एक मक्खी के अंतर्गत मौजूद रहता है। इसको कहते हैं सेत्से फ्लाइज, सेत्से मक्खी। टी से स्पेलिंग शुरू है, T S E T S E flies. इसके अंतर्गत जो पैरासाइट है वो मौजूद है और जाकर के कई तरह की समस्याओं का कारण बनता है, जैसे कि थकान आना, बहुत ज़्यादा बुखार आना, हेडेक होना, मांसपेशियों में दर्द होना और अगर कोई इलाज ना हो तो इससे मृत्यु तक हो सकती है। अफ्रीकी क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा मौजूद है, सब सहारा अफ्रीका भी इस वक्त इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित है। तो जो इसमें छोटे छोटे से पैरासाइट्स हैं वो जाकर के मनुष्य की जो रक्त वाहिकाएं हैं उसमें घुल जाते हैं और फिर जाकर के अलग अलग तरह की समस्या पैदा करते हैं। इसका उत्तर क्या है? ऑप्शन बी। चलिए अगला प्रश्न, सारस क्रेन वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत किस अनुसूची में शामिल है? अनुसूची एक, अनुसूची दो, अनुसूची तीन या फिर अनुसूची चार। तो सारस क्रेन को दरअसल शामिल किया गया है अनुसूची चार में, अभी के समय का जो डेटा हमारे पास मौजूद है इसके हिसाब से, और संरक्षण के लिए इसमें प्रयास किए जा रहे हैं। इसके अलावा जो अगर आईयूसीएन कैटेगरी में इसका हम स्टेटस देखेंगे तो ये अभी वल्नरेबल है। सारस क्रेन क्यों चर्चा में है? उत्तर प्रदेश के अंतर्गत कई सारी ऐसी खबरें अगर आप लोगों ने सुनी होंगी इसके पहले, नहीं सुनी तो देख लीजिएगा। तो उसमें एक सारस पक्षी था जिसके संरक्षण के लिए एक व्यक्ति ने बहुत प्रयास किए, एक तरीके से उसको बचाया और उसको लेकर के कुछ राजनीतिक स्थितियां बन रही हैं। लेकिन हमें राजनीति पर नहीं जाना है, चूंकि सारस पक्षी चर्चा में है इसलिए जानना जरूरी है, और उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी भी है इसलिए भी जानना जरूरी है, तो पूछा जा सकता है इससे कोई सवाल। इसका जो वैज्ञानिक नाम है ग्रूस एंटीगोन इसको कहा गया है, और पहले इसको एंटीगोन एंटीगोने भी कहा जाता था। संख्या में इसके गिरावट आ रही है और भारत सहित कई सारे देशों में पाया जाता है। अगर आप इसको देखेंगे, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यहाँ दिया हुआ है, listed in schedule four of the wild life protection act nineteen seventy two और आईयूसीएन की लिस्ट में वल्नरेबल है। पॉपुलेशन लगभग पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के आसपास है और बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में दी हुई हैं, आप चाहें देख लीजिएगा। चलिए, तो इसका उत्तर क्या है? Option D. अब कुछ विगत वर्षों के प्रश्न ले लें। यूपीपीएससी दो हज़ार, दो हज़ार चौदह में पूछा गया है, मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुरता में पाया जाने वाला तत्व है, क्या पाया जाता है? लौह, सोडियम, ऑक्सीजन या फिर आयोडीन। तो सबसे ज्यादा पाया जाता है ऑप्शन सी ऑक्सीजन, याद रखना चाहिए आपको। इसमें दिया हुआ है कितने परसेंट क्या चीज़ मौजूद है, तो आपको दिखेगा ऑक्सीजन लगभग 65 परसेंट है, कार्बन लगभग 18 परसेंट, हाइड्रोजन लगभग 10 परसेंट और उसके बाद नाइट्रोजन और फिर अन्य। तो यहाँ पर इसके बारे में जानकारी लिखी हुई है। इसका उत्तर है ऑप्शन सी ऑक्सीजन। चलिए अगला प्रश्न है यूपीपीएससी 2020 का। इसमें पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृतिक रूप से वायुमंडल में पाई जाने वाली ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो ग्रीन हाउस गैसेस को लेकर के भी कई तरह से अलग अलग सवाल बनते हैं कि किसकी सांद्रता ज़्यादा है, कौन सी ज़्यादा खतरनाक है। इसमें पूछा गया था कि कौन सी प्राकृतिक रूप से नहीं पाई जाती, तो methane, nitrogen oxide, carbon dioxide या फिर ओजोन। तो इसका जो उत्तर है ऑप्शन बी है, यानी कि नाइट्रोजन ऑक्साइड प्राकृतिक रूप से मौजूद नहीं रहती, लेकिन अलग अलग तरीके से प्रभाव छोड़ने में बहुत महत्वपूर्ण है, या फिर हम कहें बहुत ज़्यादा खतरनाक है। इसको पॉइजनस या जहरीली गैसों के समूह के अंतर्गत रखा जाता है और वाहनों से निकलने वाले धुएं में, ट्रकों के, कारों से जो धुआं निकलता है उसकी वजह से यह गैस बाहर रिलीज होती है और अलग-अलग तरह से नुकसान पहुंचा सकती है। इसके बारे में याद रखिएगा। NOx, इसको कहते हैं। इसका उत्तर है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न यूपीपीएससी 2016 से, कांसा मिश्र धातु है, किसका तांबे और किसको मिलाकर किसको बनाते हैं, एक तरह का एलॉय है। तो टिन को मिलाते हैं तांबे में, एल्युमिनियम को मिलाते हैं, चांदी को मिलाते हैं या फिर निकिल को। तो तांबे के साथ हम मिलाते हैं टिन को, फिर आज के समय जो कांसा हमें दिखता है वो हम यूज करते हैं। यहाँ आपको दिखेगा ब्रॉन्ज इसको बोलते हैं, alloy traditionally composed of copper and tin. Copper और टिन को मिला करके बनाया जाता है और आज के समय लगभग अट्ठासी परसेंट इसमें कॉपर होता है और लगभग बारह परसेंट टिन होता है। इसको मिला करके बनाते हैं और लगभग चार हज़ार पाँच सौ ईसा पूर्व हमें ब्रॉन्ज से बने हुए जो भी उपकरण थे या फिर सामग्री थी उसकी जानकारी मिलती है। हालांकि बहुत ज़्यादा प्रचलित नहीं रहा, लगभग ब्रॉन्ज एज के आसपास ही बहुत ज़्यादा फिर हमें इसके बारे में देखने को मिलता है। काफ़ी समय के बाद लगभग दो हज़ार बी सी ई यानी कि ईसा पूर्व के आसपास। चलिए अब एक ले लें प्रश्न अभ्यास के लिए जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रोटीन नहीं है? ये भी समझने वाली चीज है कि प्रोटीन क्या होता है। प्रश्न में क्या पूछा है, कपास, केश यानी कि बाल, लूता रेशम या इसको स्पाइडर सिल्क कहा गया है और खुर। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा इसका सही उत्तर है। फिर हम अगले सेशन में इसका उत्तर लेकर के आएंगे। तो इंटरेस्टिंग सा सवाल है, सोचिएगा इसमें क्या हो सकता है, ना समझ में आए तो एक बार गूगल कर सकते हैं आप। मिलते हैं अगले सेशन में इसके उत्तर और कई सारे नए सवालों के साथ, ताकि आपकी जो तैयारी है ठीक तरह से हो सके। पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए, शुक्रिया।